हेलो दोस्तों वैलकम टो आवर ट्रेंट दाइबी क्लासेज और आपको हम अब की बाद से च्छेस पार में आपका फिर से स्वागत है हम लोग साइन्स का साथ नोट्स आपको दे रहे हैं जो आपके एक्जाम को लेके बहुत इंपॉर्टेंट है और सुबह से हमारी तीसरी क्लास है और क्लास 6 की दूसरी क्लास है सुबह से मैं तीन क्लास ले चुका हूँ ठीक है तो आल वैलकम थैंक्यू संतूस ठीक है तो सबसे एक हमबल लिक्वेश फिर से जितने लोग लाइव हो प्लीज लाइक कर दो आठ लोग लाइव हो और लाइक मि कितना मेरे साथ मितलब तुम लोग 9 मेरे साथ जो करते हो यह हम क्या बताएं तुम लोग को ता 8 12 वो 6 लाइक है तुम लोग इतना बाद क्यों बोलना पड़ता है जैसे हम अपने टाइम पे 6 बजे 7 बजे 8 बजे लाइव आ जाते हैं जैसे मेरा फर्ज है कि लाइव आना और तुम लोग को पढ़ाना वैसे तुम लोग का भी तो मेरे लिए एक फर्ज होना चाहिए कंसकम लाइक तुम लाइक है सर सबसे पहले किया ऐसा थैंक यूर्दा यूवार गुट बुआ है अदो को लाइक ना करना पर इसके लिए लोग भाग जाते हैं ऐसे ऐसे कलाकार लोग हमारे पास से क्या बताएं थैंक यू अनिता चौजरी जी थैंक यू जागतिया उसे एक ठीक है जितने लोग भी लाइव आना प्लेट करते हुए जाना ठीक आप लोग के लाइक से ही हमको अंदर आत्म विश्वाज बढ़ता है कि यार मेरे वीडियो को इतने लोग देखे हैं ठीक है हमारे अंदर से उत्सा बढ़ता है ठीक है तो हम लोग उतने जादे नुट्स आपको देख आएँगे ठीक है जिस दिन भी आप लोग जिस दिन भी आप लोग लोग ने 100 कर दिए हमारे वीडियो पर जिस दिन आप लोगोरने ऑं कर दिए या करवा दिए उसी सोचियो समझ लो दिन भर लुद लोर कलास चलेगी कि दिन भर क्लास में चलाओंगा अगर जिस दिन भी आप लोगों ने सो लाइक कर दिये हैं हाव आर यू मैं बढ़िया हूं बिटा आप कैसे हो मैं चैट आफ करता हूं और जिल्दी आज की लिया जाए जैसे मैंने बताया था आज भी मैंने परreg contributed यो इंवेंशन और inventor को ही लेक किया है जो important.p neglected है और जो आपकी exam में आ सकते हैं उनको लेके में बprovिधा रहा थीक्राइए जूरुकरते हैं पहला है एर ओर प्लेव creation किस नरहें वेट किया था तो राइड ब्रदर्स एयर ब्रेक फॉर रेल रोड रेड रोड के लिए एयर ब्रेक किस ने बनाया था तो जॉर्ज वासिंग्टन हाउस एल्कोहल थर्मामीटर किस ने बनाया था तो फॉरेंहाई ने बाइस्किल किस ने बनाया था तो के मैकलिन ने मॉन्ट गॉलिफर ने बैरोमिटर इ टॉरिसेली ने कार इस टीम कार बनाई थी एन कॉनट ने और पैट्रोल कार के बैंस ने सबसे पहले बार बनाया था या यह दूसरे वर्ण है यह उनके फाउंडर हैं फिर आगे बढ़ते हैं नेक्ट है हमारे पास माइक्रोफोन के फाउंडर जो हैं वो डैविड हुगे हैं माइक्रोइस्कोप के जेड जैंसन हैं मकरी ठर्मामीटर के फिर फॉरें हाइट हैं मोशन पिक्चर के थॉमस अलवा हैं थॉमस अलवा एडिशन मोशन पिक्चर के मसीन के भी एडिशन है अब मोटर कार के डैलिमर हैं नियोन के डबलू रैमवे हैं और फोटोग्राफ के भी एडिशन ही है ठीक है फोटोग्राफ भी एडिशन नहीं डेवलप किया था फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट है डीजल ओईल का तो रुडॉल डीजल ने किया था डीजल ऑईल इंजन अक्टली में डाइन्मो का माइकल पैरेडे ने किया था लेक्टिक बल्फ भी एडिसन ने किया था इलेक्टिक थियोरी बोर की थी, इंजन, रेलवे इंजन को स्टेपसन ने बनाया था, फाउंटेन पेन, एल इ वाटर्स मैन ने बनाया था, ग्रामो फोन, थॉमस एलवाइडिसन नहीं बनाया था, आप लोग देख रहे हैं थॉमस एलवाइडिसन, इसी लिए बेस साइंटि ने बनाया था, पाउंटेन एलिवेटर को ओटिस ने बनाया था, इंटर्नल कंबस्टन इंजन को रोडॉल्फ डीजल ने बनाया था, जेट प्रोपल्शन लेजर को फ्रैंक विड्टर, डॉक्टर टीम, मैनमैन एन डॉक्टर सी जी यंग, तीन लोगों ने मिलके, जेट प्रोपल्शन लेजर का अविस्कार किया था, ठीक है, यहाँ पर है, लीनो टाइप, लीनो टाइप को मर्जन थलेन ने किया था, लाइफ बोट को हैंडरी ग्रेटर हैड ने बनाया था, लूप को डॉक्टर जैक लिप्स ने बनाया था, लोको मोटिव को जेम्स वाट ने बनाया था, लोको मोटिव पावर इंजन जो जेम्स वाट का था, मसीन गन डॉक्टर गैटलिंक ने इनवेंट किया था, फिर पेनुमेटिक टायर पेनुमेटिक टायर किस ने बनाया था तो एन डबलू थॉंसन ने बनाया था पावर लूम पावर लूम काड राइटर ने बनाया था प्रिंटिंग प्रेस जे गटन बॉर्ग ने बनाया था रेडार रॉबर्ट वाट्सन ने बनाया था रेडियो ट्रा निउटन ने बनाया था रिवालवर कॉल्ट ने बनाया था सेफटी लैंप हमफ्रीड डैवी ने बनाया था सिस्मोग्राफ रॉबर्ट मैटेट ने बनाया था स्टीम बॉट फॉल्टन ने इन्वेंट किया था ठीक है आगे बढ़ते हैं स्टील स्मेल्टिंग प्रोसेस हेंरी बैसमर का था सम्मरीन ब्रूशनेल ने बनाया था स्लाइड वैल्यू विलियम मद्रॉक ने बनाया था सैफ्टी रेजर जैलेट ने बनाया था टॉकीज लीडी फॉर्स ने बनाया था ट्यली प्रिंटर टैली प्रिंटर इमिल ब्रॉंडॉत ने बनाया था टैली वीजन जेयल inqu को तो उसका ध्यान दिजेगा टैली गैलिस्कोप गैलेलियो लिबनाया था ट्रांस्मीटर शॉकले निबनाया था अंडर सी फोटोग्राफी एड़ागुटर ने इनवेंट किया था यह कुछ मेडिकल के हैं एंटिसेप्टिक सर्जरी लॉड जॉसेफ लिस्टर ने किया था एंटि पेल्यो वेक्सीन डॉक्टर जॉन्स इस सिल्क ने किया था एंटि टॉक्सिक फॉड थीरिया एमेल वॉन बर्निंग ने किया था आर्टिफिसियल जीन जो है हर्गोबिंद खुराना ने बनाया था आर्टिफिसे हर्गोविंद कुराई इंडियन थे बैक्टेरिया को ल्यूक वैन हॉक ने बनाया था बलड सर्कुलेशन हर्वी ने एक्स्प्लेइन किया था नेक्ट है बलड ट्रांस्प्यूजन कर्ल लेंश्टेइनर ने किया था बैरी बैरी रों इजिक मैन ने बताया था क्लोरो फर्म को सर जैम्स हरिशन ने बताया था क्लोरो बैकुलस को रॉबर्ट कोस ने बताया था DDT की खोज डॉक्टर पॉल मुलर ने की थी Dicentry की खोज किटेसेटो ने की थी फॉर्स्टेस्ट्यू बेबी को HTP and Edwards ने बताया था की खोज की थी या प्रोडूस किया था Germs Theory लुइस पास्चर ने बताया और Heavy Water यूरे ने HC यूरे ने Explain किया था आगे बढ़ते हैं Human Heart के बारे में Dr. Barnard ने बताया था Transplant के बारे में Christian ने बताया था Homopathy के बारे में Honeyman ने बताया था काला जार फिवर जो था उसको UN ब्रह्मचारी ने बताया था Malarial Parasite Penicilline को Dr. Ronald Ross ने बताया था और Penicilline को Alexander Fleming ने बताया था Phototherapy को N.R. Finchon ने बताया था Slavson and Neurosurson Slavson Slavcon Slavcon and Neurosurson को Paul Enrich ने एक्सप्लिन किया था इस्थित्योस्कोप को Lineak ने किया था इसको आला भी बोला जाता है जिससे आपके Heartbeat को ना पीडाती है स्थिप्टोमाइसिंग की खोज Solomon Walksman ने की थी Sulfa Drug की खोज G.Domegg ने की थी Typhide Bakial की खोज Eberth ने की थी Tubular Backly की खोज Robert Coach ने की थी Ultra Voilet Ray की खोज Finson ने की थी और और Vaccine for Vaccine for Hydrophobia Lewis Pasteur ने की थी और Vaccine for small box को Edward Jenner ने बताया था और फिर यहां पर last question है योग को किसने बताया था तो योग को Patanjali ने explain किया था तो यह हमारा आज कर notes हो गया कल और पड़सो इसी पर दो test में organize करूँगा आप लोग को मैं मैं को मैं आप लोग को रात में sit दे दूँगा मैं आप लोग को रात में sit दे दूँगा और सुबह उसको explain कर दूँगा जैसा भी आप लोग होगा आप मेरे को वाटसप पर बता देना आप बोलोगे तो मैं रात में आपको sit दे दूँगा और सुबह उसको explain कर दूँगा या फिर सुबह डिरेक्ट जैसे मैं explain करता हूँ वैसे मैं explain कर दूँगा जैसा आप लोग सही कहो ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो पर ठैंक्यू दोस्तो कर दोस्तो